सम्राट कनिष्क। कनिष्क कुषाण वंश का तृतीय एवं सर्वाधिक प्रतिभाशाली शासक था, जो विम के बाद सिंहासनारूढ़ हुआ। कनिष्क इस वंश का सर्वाधिक प्रतापी तथा यशस्वी सम्राट था, जिसे भारतीय इतिहास में एक महान योद्धा, साम्राज्य निर्माता तथा प्रजापालक सम्राट के रूप में याद किया जाता है। अशोक महान के उपरांत बौद्ध धर्म को संरक्षण देने वाला वही महत्वपूर्ण शासक था। उसके शासन उसके शासनकाल में ही कुषाण राजवंश समृद्ध हुआ। उत्तरी भारत के सांस्कृतिक विकास में कुषाण युग की गणना जो एक महत्वपूर्ण चरण के रूप में की जाती है, उसका श्रेय कनिष्क को ही है। कनिष्क के राज्यारोहण की तिथि इतिहास के कुछ अत्यधिक उलझे हुए प्रश्नों में से एक है। डॉक्टर स्मिथ एवं सर जॉन मार्शल ने कनिष्क के शासन को 125 ईस्वी से प्रारंभ होकर उस शती के उत्तरार्ध तक माना है, परंतु जूनागढ़ और सुई बिहार अभिलेख इसके खंडन में साक्ष्य प्रस्तुत करते हैं। रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख में उसके इस प्रदेश में एकाधिकार का पता चलता है। फिर एक स्वतंत्र प्रदेश पर एक ही समय में दो शासकों का नियंत्रण किस प्रकार स्वीकार किया जाए? डॉक्टर रमेश चंद्र मजूमदार ने कनिष्क के राज्यारोहण की तिथि 248 ईस्वी मानी है, जिस वर्ष कनिष्क ने त्रैकुटक कलचुरी चेदी संवत का प्रारंभ भी किया, जबकि आर जी भंडा भंडारकर ने यह तिथि 278 ईस्वी मानी है, परंतु विभिन्न साक्ष्यों से इन दोनों तिथियों का खंडन होता है। तिब्बती साक्ष्य कनिष्क को खातान के विजय कीर्ति का समकालीन बताते हैं, जो 248 ईस्वी से बहुत पहले हुआ था। इसके साथ ही यह निश्चित है कि कनिष्क के सिंहासनारोहण के लगभग 100 वर्ष पश्चात वासुदेव मथुरा पर राज्य कर रहा था। यदि डॉक्टर मजूमदार के अनुसार कनिष्क की तिथि 248 है 248 ईस्वी और डॉक्टर भंडारकर के अनुसार दो सौ दो सौ अठहत्तर ईस्वी मान ली जाए तो वासुदेव का शासन 348 ईस्वी तथा 378 ईस्वी सिद्ध होता है। परंतु इस समय में मथुरा में कुषाणों के शासन का कोई उल्लेख नहीं मिलता। सर्वाधिक प्रमुख मत टॉमस रेप्सन एवं डॉक्टर रावलदास बनर्जी का है।
जिसके अनुसार कनिष्क के राज्यारोहण की तिथि अठहत्तर ईस्वी थी। अपने मत के पद पक्ष में इन विद्वानों ने कुछ तर्क प्रस्तुत किए हैं। इनके अनुसार चीनी साहित्य के विभिन्न उल्लेखों से कनिष्क के अठहत्तर ईस्वी में राज्यारोहण का अनुमान लगाया जा सकता है। मार्शल द्वारा तक्षशिला में की गई खुदाइयों से भी यह स्पष्ट हो गया है कि कनिष्क कुषाण वंश के प्रथम दो कैडफाइसिस शासकों के बाद शासक बना। चूँकि दोनों कैडफाइसिस शासकों का शासन प्रथम शताब्दी में ही समाप्त हो गया था, इसलिए कनिष्क भी इस शताब्दी के उत्तरार्ध में ही कभी सिंहासनारूढ़ हुआ होगा। इससे भी अठहत्तर ईस्वी की तिथि की ही पुष्टि होती है। अपने मत के पक्ष में इन विद्वानों ने कुषाण अभिलेखों में मिली हुई अग्रलिखित तिथियों का उल्लेख किया है। कनिष्क ग्यारह से तेईस तक, वासिष्क चौबीस से अट्ठाईस तक, हुविष्क अट्ठाईस से साठ तक, वासुदेव प्रथम चौंसठ से अट्ठानवे तक। विद्वानों के अनुसार अनुसार यह किसी संवत की तिथियां हैं जिसे कनिष्क ने प्रारंभ किया था और इन तिथियों का एक क्रम है। इसके अनुसार अठहत्तर ईस्वी का संवत है जिसका प्रारंभ कनिष्क ने किया। इस आधार पर विद्वानों ने यह निष्कर्ष निकाला है कि कनिष्क अठहत्तर ईस्वी में ही सिंहासन पर बैठा और इस वर्ष प्रारंभ किए हुए किए गए शक संवत का प्रवर्तक कनिष्क ही था। प्राचीन भारतीय साम्राज्यवादी शासकों में कनिष्क का एक महत्वपूर्ण स्थान है। वह एक महान विजेता तथा साम्राज्यवादी शासक था, जिसने अपने शौर्य से न केवल प्राप्त राज्य की रक्षा की वरन भारत से बाहर भी आक्रमण करके अपने करके अनेक विजय प्राप्त की। इसके लिए कनिष्क को अनेक युद्ध करने पड़े। उत्तर, दक्षिण तथा पूर्व तीनों दिशाओं में उस, उसने अपनी विजयों के द्वारा अपने साम्राज्य की सीमाओं में वृद्धि की। उसने सर्वप्रथम कश्मीर को विजित किया। कल्हण की राजतरंगिणियों राजतरंगिणी से पता चलता है कि कनिष्क ने कश्मीर को जीतकर वहां कनिष्कपुर नामक नगरी बसाई। यहाँ उसने बौद्ध धर्म का प्रचार भी किया तथा चतुर्थ बौद्ध संगीति भी आयोजित की। चीनी और तिब्बती प्रमाणों के आधार पर कहा जाता है कि उसने पाटलिपुत्र तथा साकेत पर आक्रमण कर उन्हें भी जीत लिया। पाटलिपुत्र से ही वह प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान एवं दार्शनिक अश्वघोष को अपने साथ अपनी राजधानी लाया था और संभवतः उसी के संपर्क के कारण उसने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था। उसने उज्जैन पर भी आक्रमा अपना अधिकार कर लिया। कनिष्क ने भारत से बाहर भी आक्रमण किए। चीनी साहित्य से पता चलता है कि नानसी, जिसका समीकरण परथिया से किया जाता है, के शासक ने देवपुत्र कनिष्क पर आक्रमण किया, जिसमें कनिष्क ने उसको परास्त कर दिया। कनिष्क का परथिया पर आक्रमण स्वाभाविक भी लगता है, क्योंकि व्यापारिक दृष्टिकोण से मध्य एशिया के व्यापारिक मार्गों को अपने प्रभाव में लेने के लिए भी यह आवश्यक था।
कनिष्क का चीन से भी युद्ध हुआ। चीन में कनिष्क का समकालीन हान वंश था, जो बड़ा शक्तिशाली था। इस वंश के सेनापति पान चाओ की साम्राज्य प्रसार की नीति के कारण चीनी साम्राज्य का विस्तार होने लगा और उनकी सीमाएं उत्तर में कनिष्क साम्राज्य के कश्मीर प्रांत को छूने लगी। चीनी ग्रंथों से पता चलता है कि कुषाण सम्राट ने चीनी साम्राज्य के समक्ष चीनी राजकुमारी से अपने विवाह का प्रस्ताव रखा। चीनी सेनापति पान चाओ ने इसको अस्वीकार कर दिया, जिसके विरोध में कनिष्क ने युद्ध घोषित कर दिया। इस युद्ध में कनिष्क हारा और उसे चीन को प्रतिवर्ष कर भेजने का भी वचन देना पड़ा। चीन के हाथों कनिष्क की हार की पुष्टि के प्रमाण के रूप में एस लेवी ने एक लोक कथा का संदर्भ दिया है, जिसमें कनिष्क कहता है, मैंने तीन प्रदेशों को जीत लिया है, सभी मेरी शरण में है, परंतु केवल उत्तरी प्रदेश के लोगों ने मेरी अधीनता स्वीकार नहीं की है। इस आधार पर विद्वानों ने यह निष्कर्ष निकाला है कि उत्तरी क्षेत्र चीन ही होगा जिससे कनिष्क पराजित हुआ होगा, परंतु ह्वेनसांग के एक वर्णन के आधार पर विद्वानों ने यह निष्कर्ष निकाला है कि कनिष्क ने अपनी पराजय का बदला लेने के उद्देश्य से चीन पर दोबारा आक्रमण किया। इस बार वह विजयी हुआ। उसका अधिकार चीनी तुर्किस्तान पर हो गया तथा उसका साम्राज्य पश्चिम में यारकंद, खोतान और काशगर तक हो गया। परंतु टॉमस आदि विद्वानों ने इस विवरण को स्वीकार नहीं किया। उनका वह कहना है कि कनिष्क के चीन पर दूसरे आक्रमण का उल्लेख केवल मात्र ह्वेनसांग ने ही किया है और किसी ने नहीं। इस कारण इस आक्रमण की प्रामाणिकता संदिग्ध है। कनिष्क ने अपने शौर्य से एक विस्तृत साम्राज्य की स्थापना की। उसके सिक्कों और अभिलेखों से पता चलता है कि उसका साम्राज्य उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत से लेकर बनारस, पाकिस्तान, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश तथा बिहार तक फैला हुआ था। उसका राज्य मध्य एशिया तथा अफगानिस्तान तक विस्तृत था। उसके इस विस्तृत साम्राज्य की राजधानी पुरुषपुर या पेशावर थी। कनिष्क ने अपने विशाल साम्राज्य के प्रशासन साम्राज्य के प्रशासन की भी समुचित व्यवस्था की। उसने पुरुषपुर को राजधानी बनाया, परंतु संभवतः मथुरा कुषाणों की दूसरी राजधानी थी। शक शासकों की ही भांति कनिष्क ने भी क्षत्रपीय व्यवस्था को बनाए रखा और साम्राज्य के विभिन्न भागों में महाक्षत्रपों के शासन की व्यवस्था की। उसके अभिलेखों से अभिलेखों में विभिन्न क्षत्रपों का उल्लेख हुआ है, जैसे सारनाथ अभिलेख से उसके महाक्षत्रप खरपल्लान और क्षत्रप बनस्पर का नामोल्लेख हुआ है। आज की वीडियो में हम यहीं तक पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में यहाँ कनिष्क का धर्म इसके आगे से पढ़ेंगे।